तो एलो सुड़ाइन्स और वेरी गुड मॉर्निंग त्यू आल मेरा नाम वुपेंद्री सिंग बिस्ट एक बाद फिर से आप सबकर स्वागत करता हूं आपके अपने यूटूब चैनल दस्कॉलर्स हाउस में सबसे पहले फ्रेंड्स कैसे हैं सभी लोग आई होफ कि सब कर लिए हैं तो आज हम करेंगे का पार्ट बन आप लोग सबसे पहले देख के आजाईए उसको देखिए जो लोग चैनल पर नए जुड़े हैं इस क्लास को प्लीज शेयर कर दीजिए लाइक कर दीजिए और यास बेल नॉटिफिकेशन को प्लीज प्रेस कर लिएजेगा जितने भी अप्डेट से से आपको मिलते रहेंगे तो डेली हम क्लास ले रहे हैं टर्म बन की क्लास 10 की हमारी क्लासेज चल रही हैं तो फ्रेंड्स नेकर पर पार-2 आज अम करेंगे तो इसमें हमारे देखिये फॉर्स से लेकर 1210 कोस्शन हमारे कोस्शन कम्लीट हो चुके पर तो question number 11 की तरह हम बढ़ाते हैं आपको question number 11 से start करते हैं चलिए देखे प्रेंट्स यहाँ पर क्या है आप लोगों ने koloniar points सुनाए ठीक है आप लोगों ने koloniar के बारवे सुनाए जी हाँ देखे कों से होते हैं जो एक ही लाइन पे बनने आले पॉइंट पर एक ही लाइन पर सिंगल लाइन पर बनने अले points को कहते हैं, collinear points कहते हैं, यह चीज आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक हो गया, ध्यान से देखिए, अब हमें 3 points दे रहे हैं, हमें 3 points दे रहे हैं, हमें नहीं पता हमें 5,2, and the third one is, कितना है आपका, 9,5, मुझे बताईए, क्या यह collinears है यह नहीं है, क्या यह किसी same point पर आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं, इसके लिए मैंने आप लोगों को एक, देखिए, आप लोगों को भी class नहीं पढ़ा रही तो यह आप देखिए, सबसे पहले हम इसमें distance formula लगाते हैं, तो देखिए, सबसे पहले distance formula लगाएंगे, A और B में, so apply distance formula यह आपका लिखता हूँ मैं, so please सबसे पहले आप लोग देखिए, class को जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए, काफी important classes चल रही है, 5 chapter आज हमारे complete हो जाएंगे, दो और बचीएंगे, उसके बाद जल्दी कर लेंगे, फिर हम assertion reason की तरब पढ़ेंगे, so distance formula A, B में अगर आप लगाते हैं, देखिए, मैंने आप लोग को बता रहे हैं, distance on to the two, यह प्लस, आप लोग को पता होना चीए, तो यह थो प्लस हो जाएगा, तो देखिए, यहाँ पर से आप लोग कितना आए, यह आगए 4 का स्क्वाइर 16 यह आगए 3 का स्क्वाइर 9 तो यहां से आप लोगं को under root 25 आ रहा है जो की कितना होता है 5 ए भी आपका 5 आ गया अब निकाले बी सी के लिए जल्दी जल्दी बी सी के लिए फाइन करते हैं यहां पर तो बी सी के लिए देखिए B और C 9 माइनस 5 4 का स्क्वाइर 5 माइनस 2 3 का स्क्वाइर तो देखिए जल्दी जल्दी कर रहा हूँ मैं 16 प्लस 9 यहां से यह भी 5 आ गया अब बारे आती है कौन बचा A और C तो जल्दी बताएए A और C के लिए जल्दी जल्दी करिए यहां पर देखिए 9 माइनस 1 8 ठीक है आप लोगों को पता लग रहा हूँ न देखिए एक मैं short करा रहा हूँ एक थोड़ा लेंग्दी करा रहा हूँ 5 माइनस माइनस का 1 देखिए y2 माइनस y1 क्या y2 माइनस y1 इसमें देखिए ऐसा जरूर नहीं है आप इसको x1, y1, x2, y2 ले ले लूँ अगर देखिए distance निकाल नहीं तो distance निकाल ले कि 2 point सी ज़रत पढ़ती है 2 point सी ज़रत पढ़ती है तो आप हमेशा के लिए बस क्या करिए x1, 2 point लेने पर इसको x1 y1 ले ले लीजिए और किसी दूसरे को x2 y2 ले लीजिए तो मैंने इन दोने के लिए इसको x1 y1, x2 y2 फिर इन दोने के लिए isquare x1 y1, isquare x2 y2 फिर इन दोने के लिए isquare x1 y1, isquare x2 y2 ठीक हो गया तो 9-1 अब 5 का minus 1 देखें यहां से minus minus plus हो जाएंगे तो यह plus का बन जाए रहा है ठीक हो गया तो यहां से लेकितना है 9 minus 1, 8 का square कितना होता है 64 plus यहां पर 5 plus 1, 6, 36 तो आप लोगों को देखें यहां पर आप जब उसका answer निकालेंगे तो कितना मिलनर आप लोग देखें हाँ पर 100 और जो कितना होता है 10 तो हाँ देखें यहां पर कहीं न के मुझे पता लग रहा है किसी 2 side का sum किसी 3rd side के बराबर आ रहा है और यही क्या होता हमारा colinear points की पैचान होती है क्या होती है AC बराबर कितना होना चाहिए AB प्लस BC जो की हो रहा देखिए AC बराबर AB प्लस BC 5 प्लस 5 दीखे रहा आपको यहाँ पर देखिए 5 प्लस 5 जो की 10 आ रहा है It means these points are collinear तो इसमें आप से पहला option ठीक लगा लिए Yes तो असका अंचर है Yes These points are collinear points ठीक हो गया? चलिए Question number 12 की तरह बढ़ते हैं यहाँ पर काफी easy question है Question number 12 वाला ठीक है? देखिए Question number 12 में आप लोग एक चीज़ देखिए यहाँ पर क्या लिखा है वह है जी हाँ So question number point P, P 2,1 lies on the line segment joining the points A देखिए एक point है आपका यहाँ पर ठीक है? यह A है हमारा ध्यान से सुनिए इस तरीके का यह हमारा A है जिस point का नाम है इस A point के coordinate आप लोग के पास 4,2 है इस B point के coordinates आप लोग के पास कितना है? 8,4 और कह रहा है यहाँ पर एक point और है जो P है जो कि इस point इस line segment पर lie कर रहा है, तो देखो आप लोगों के से relation पूछ रहा है AP और AB के बीच में, अगर इस relation पूछ रहा है मतलब इसका मतलब कहीं न कहीं है distance की बात कर रहा है, तो आप लोग AP के लिए distance निकालिए 2-4, जहां से 2-4 कितना होगा? 2-4 यह कहा है? X2-X1 plus 1-2 ठीक है? और यह हो गया आप लोगों का बताएए, minus 2 का whole square यह हो गया minus 1 का whole square ठीक होगा, यहां पर से आप लोग देखी कितना आ रहा है? मैंने क्या किया A और P, देखी किस की visualization पूछ रहा है AP and sorry, AP and AP और AB और PB, यह तीन चीज़े हैं जिनके फिर पूछ रहा है, तो पहले मैं AP और AB के लिए कर लेता हूँ, ठीक है? AP और AB के लिए ही कर लेता हूँ, क्या पता मैं इसी साज है ठीक है? option को देखकर, यह कितना है? देखी यहां से लगाता हूँ, तो A और B यह है, 8-4, 4 का स्क्वाइर, प्लस 4-2, 2 का स्क्वाइर, यहां पर से आप लोगों को कितना मिलना है? देखिए, यह 16, यह प्लस 4, तो आप लोगों को अंडरूट 20 मिलना है, अब बात आती है भईया, AP और AB के बीच में अगर हम relation निकालें, अगर अगर हम relation निकालें, तो ध्यान से निकालेंगे, पताईए, तो AP और AB के बीच में relation देखिए, इस तरह इस तरह निकालें, AP को AB से डिवाइड करेंगे, आप लोग ध्यान से देखना, AP को AB से डिवाइड करेंगे, तो उसके जो हमारे distance हाई है, उसको भी डिवाइड करेंग कि पास? अंडरूट का 20, लोग ईचल अंडरूट 5 से एक बार, और यह अंडरूट 4, अंडरूट 5 उन्टू अंtır 4 toward वीचल कितना होगा, अंडरूट 20, तो अंडरूट 4 गितना है, आप लोग ध्याएड से देखिए, यहां पर अंडरूट 4 कितना होगा, कितना होता है, 2, यहाँ पर 2 होता है, ठीक है, तो value of under root 4 is 2, यहाँ पर अगर मैं AP upon AB, यह under root 4 के लिए 2 लिख दूँ, अब देखिए comparison कैसे कर रखा है, AP is equal to 1 upon 2 AB, ठीक है, तो AP क्या हो जाएगा, देखिए, यहाँ से अगर मैं AP निकालू, AB वहाँ चले आएगा, तो यहाँ से मारा इसका अंसर आ चुका है, तो जिस भी option में आपका है, जो भी option है आप लोग का है, तिक लगा लीजिए, तो यहाँ पर है D option is a correct one, question number 12 सा D option, question number 13 की तरह बढ़ते हैं, सबी लोग, ध्याँ तो देखिए, यह question भी काफी अच्छा question है, question number 13 आप लोग देखिए, आपको समझ में आगा है, एक बार AP के लिए निकाला, दुसरी बार AB के लिए निकाला, ठीक हो गया, question number 13 की तरह बढ़ते हैं, so देखिए friends, यहाँ पर question number 13 आप लोगों को क्या कह रहा है, now move on to the question number 13, देखिए, if the point X, Y is equal distance from, देखिए, equal distance मतला बरावर distance फे, ठीक है, कोई किसी एक point है, दो point से equal distance मतला, वो point जो है, हमारा, एक first वाले point से भी equal distance है, और second वाले point से भी equal distance है, it means, यहाँ पर, suppose आप लोगे पास एक point है, मान लिजिए, एक point है, इस तरह हाँ, इननो point भी रखा है, चलिए, coordinate से रखें, इस point के, तू, sorry, P काम से भी रखा, और X, Y लिख रखा है, ठीक है, मान लिए, ऐस तरह से point है, ठीक है, अब देखो, यह, मैं ऐसे कुछ करता हूँ, आप लोगों के लिए, यहाँ पर मैं लिखता हूँ, उसको, A है हमारा 5,1, B है हमारा यहाँ पर 1,5, तो, जो question है, according to question, आप से कह रहा है कि, A P बराबर कितना है, B P है, equal distance में, मतलब इस point से, यह दोनो point, इस point से equal distance में, तो ठीक हो गया, equal distance मतलब यह, और यह, आप लोगों के बराबर है, इन में आप distance होगा लगाना, start कर देखे, तो यहाँ पर देखे, मैं A P के लिए distance होगा लगाता हूँ, ध्याँ से देखेगा, A P के लिए, देखे, मैं इसको X1, Y1 लेता हूँ, हाँ, ध्याँ से से मैं, यह X1, यह Y1, इसको मैं X2 और Y2 लेता हूँ, अगले बाले के लिए, इसको X1, Y1, फिक इसको X2, Y2 ले लोगा, चलिए, ठीक होगा, तो देखे, आप लोगा, क्या होगा, यहाँ से सुनिएगा, यहाँ पर, देखे, सबसे पहले का होता है, X2 मानेस X1, distance formula, देखे, आप लोग, X2 मानेस X1, तो X2 कितना आपके पास, 5, मानेस, और यह है X, इसका whole square, प्लस, ठीक है, Y2 मानेस Y1, Y2 कितना है, 1 मानेस, इस Y का whole square, ठीक है, equal to, अब आती इसकी बारी, अब मैं इसको अड़ा लेता हूँ, और इसको X2 बार लेता हूँ, लिए, कितना simple तीज़ा देखे, अब बढ़िया ऐसी इसी तरीके से, X2 मानेस X1, तो कितना, 1 मानेस, X का whole square, plus Y2 मानेस 7, 5 मानेस Y का whole square, चली, तो देखिए, X और Y के बिच में relation पूछना चाह रहा है, और कुछ नहीं, ध्यान से देखिए, अब एक दिक्कात यहाँ पर क्या है, एक चीज़ी मुझे बताईए, आप लोग, ऐसा क्या करें कि, यहाँ दोनों side से under root हट जाए, बताईए, कोई तरीका, yes, squaring both side आप लोग कर सकते हैं, क्या आप सको हो, महाँ पर square कर लो both side, squaring both side, ठीक है, तो अगर square both side करेंगे, मैंने आप लोग को कल बताया था, कि अगर under root, इस तरीके से हो, इसके बार से square आ जाए, तो इससे यह कर जाता है, ठीक हो गया, तो अगर यहाँ पर square आएगा, तो under root, under root, दोनों side कर जाएंगे, तो आप लोगों का 5 minus x का whole square, क्या बचेगा देखिए, plus 1 minus y का whole square, यहाँ बचेगा 1 minus x का whole square, और इधर बचेगा, plus 5 minus y का whole square, ठीक हो गया, अब हम इसको solve करते हैं, आपर देखिए, आपर कैसे solve करेंगे इसको, ठीक है, तो solution कैसे होगा, सबसे पहले आप क्या करेंगे हैंब आपर, आप लग एक ची मेरी बात बताई हैं, आपर देहां से सुनिए, मैं आपर a minus b का whole square लगा लूँ, a square plus b square minus 2ab, ठीक हो गया, plus, अब इसकी बारी आगी, a square plus b square minus 2a और b, 1 into y, y ही बनाएगा, इधर एक्वाल करिए, a square, ठीक है, 1 का square, 1 ही होगा, plus b square, ठीक हो गया, minus का 2ab, ठीक हो 2a और b, ठीक हो गया, then plus 5 का square, इसका square, plus, कितना आपरों का, sorry, a square plus b square, minus का, 2ab मतलब, 2 5 जा, then, then by, ठीक है, यह x square, इस x अब गटेगा, क्यों गटेगा, जब यह यहां पर आएगा, त्यहां से सुनिए, जब यह x square, आपका इधर आएगा, तो x square में से, x square minus, 0 बना देगा, तो देखिए, यह कड़ गए, यह कड़ गए, ठीक है, अब देखिए, solution कर लिए, यह कितना हो के, 25, तो यहां से ना, इसको मैं, square आपके, यहां पर direct 25 लिएता हूँ, और कहीं पर ऐसी कोई चीज है, जी यहां यहां भी कर लेता हूँ, ठीक हो क्या, तो 25 से हमारा 25 भी कड़ चुका है, देखिए, यह 25 जब इधर आएगा ना, इधर तो कड़ जाएगा, अब एक काम करते हैं, देखिए, 10x plus 2x, और, 10y plus 2y, तो देखिए, यहां पर से कितना आगया, minus का 8x, यहां आगया, minus का 8y, तो यहां से हमें, Hasta minus कटा, 8 से 8 कटा, जो यहां पर से हमें, x बराबर y, मिल चुका है, ठीक है, तो friends, देखिए, x बराबर y, जिस भी option में आप लोग का B, so B is the correct option. तो देखिए फिरें, question number 13 का आप सब कौन सा option था? इसका हमारा था B option, ठीक है? इसका B option is the correct one. X बराबर फाई, तो चलिए बढ़ते हैं, आप 3 question हो गए हमारा, 4 question देखिए, ये 4th question आपका short trick का question है, ठीक है? ये आप लोगों का short tricks का question है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है? देखिए कैसे कैसे किस तरह से option को पहचानेंगे, ठीक है? सबसे main things होती है, option को पहचानेंगे, ध्यान से जना, जे जो बातें मैं अव्टा रहा हूं, प्लीज आप लोगों इनको note करके हैं, और अपने डिमार्ग में याद रखना है देखिए को, ठीक है? देखिए question हम स्वाटिन कहा रहा है, the point on x axis which is equidistant from the point 7,6 and minus 3,4. देखिए बात यह आती दोस्तों कि अगर कोई point अगर x axis पे है, मेरी बाद ध्यान से सुनना, अगर कोई point अगर x axis पे है, तो उस पे y की value दो 0 होगी, ये तो आपको पता है, कोई point अगर x axis पे है, you know that here, there, the value of y will be 0, ठीक है? तो y हापस 0 होगा, it means, x axis के line पर y 0 होता है, y axis के line पर x 0 होता है, तो देखिए, कहीं न कहीं ध्यास हो नहीं होगा, option चेक करेंगे न, आप लोग, आप से कह रहा है कि, हाँ, हाँ, वो point निकालो, x axis का point निकालो, देखिए, तीन, चार option से आप लोगों को ते रहे हैं, उसमें देखिए, एक option ऐसा है, जिसमें हमें y की तरफ को 0 दिख रहा है, ठीक है, जहां पर y है न, उसकी तरफ 0 है, बाकि सारे option में, कोई न, कोई values रखी हैं, तो वो तो कभी में नहीं हो सकती, तो हमें निकालना, basically क्या है, x, तो y की फिली 0 आपके पास किस option में है, यहाँ पर, c option में, तो इसको अगर आप टिक लगाएंगे, short तरीके से, अगर इस तरफ का आगया, तो c option आप direct टिक लगा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, यहाँ पर, ठीक है, यह अपने हमारा सही होगा, otherwise आप लोगों क solution करना है, कैसे करेंगे, देखिए, बताइए, अभी देखी यह है, ठीक है, दो point में अपने मन से लेता हूँ, अभी minus और plus की बात नहीं करूँगा, मैं अपने मन से खोल भी 2 point ले लेता हूँ, ठीक है, मान लेजिए, एक point यहाँ पर है, एक point यहाँ पर है, तो इस से equal distance पर यह बराबर यह, यहाँ से मैं क्या मिलेगा, एकस मिलेगा, तो बराबर अगर आप करते हैं, तो ध्याँ से सुनना, अगर मैं PQ बराबर QR लिख दूँ, तो आप इसमें distance होनला जब लगाएंगे, तो देखिएगा ध्यान से, PQ का distance होनला लेखिए, इसको X1, Y1, इसको X2, X2, Y2, देखिए, X2-X1, तो X-7 का whole square, plus 0-6 केतना होगा, minus का 6, equal to, फिर वोई, X2-, अब देखिए, यह क्या होगा, ध्याँ सुनना, X-, अगर minus का 3 करेंगे, तो minus minus plus, तिक हो गया, plus 0-4, यह होगा, minus का 4, इसका square है, अब देखिए, यहाँ पर से, क्या होगा, देखिए, वो एले चाहिए होगी, squaring करेंगे, both side, squaring both side, अगर squaring both side करते हैं, आप लोग को पता है, यह under root हट जाएंगे, इसके, X-7 का whole square बचेगा, plus, यह plus होगा, 36, यहाँ बचेगा, X plus 3 का whole square, और यह बचेगा, 16, देखिए, फ्रेंट्स, यहाँ पर अगर solve करूँ, तो यह आएगा, हमारे पास, A square, plus 49, minus का 14X, plus 36, equal to A square, plus 9, plus 6X, plus 16, तो देखिए, फ्रेंट्स, यहाँ पर समक्या करेंगे, इससे तो, यह कड़ गया, 49, plus 36, कितना होगा, 4, 85, और 85, और यह कितना होगा, 25, so 85, minus 25, यह बचेगा, और देखिए, माइनस का 14X, plus 6X, तो 14X, plus 6X, इहर आगया, तो यह देखिए, आपको कितना आगया, यह, 60, तो यहाँ पर आगया, 60 is equal to 20X, तो X की लोनी, यहाँ पर से देखिए, 3 आ चुकिए, ठीक है, तो 60 upon 20 करेंगे ना, तो देखिए, इस तरही से, otherwise, मैंने आपको direct बता जया, किस तरही से होना है, चलिए, question number 50 कर लेते हैं, तो question number 50 तरह बढ़ते हैं, चलिए, question number 50 तरह बढ़ते हैं, इस का, तो के साथ साथ आपको बताना पढ़ेगा, बेसिक भी, short है तो यह थूड़ना है, यह थूड़ना है, कि आप sort की कर लग जाए, अच्छी बात है, short के साथ साथ नहीं लग रह कर लेते हैं और इसको हम last कर लेते हैं ठीक है क्योंकि class लबी जा गे तर इसको last कर लेते हैं देखे क्या है इसमें question है आप लोगों का ठीक है कि एक question में आप लोगों को लेता हूं यहां पर the accordance of the point which device line segment joining the points four comma minus three ठीक है four comma minus three and nine comma seven internally in the ratio of ratio two यह देखिए यह आगे आपके पास section formula ठीक है क्या कहना देखिए यहां पर एक कीज आपको बताऊंगा मैं एक दो पॉइंट लेजिए यहां पर मालेजिए यह है आपका four comma minus three और यहां पर दूसरा पॉइंट है nine comma seven देखिए इसको भी थोड़ा सब्सक्राइगा देखिए option को समझने आना ठीक है option समझने है में ठीक है options कैसे समझने है देखना हां यहां पर आप लोगों का क्या है इसको थिर ratio two में line divide कर रही है ठीक है थिर ratio two में इस line को यह point जाए दिवाइड कर रहा है यह point ठीक है तो यहां पर आपका क्या हो गया इसका answer sorry a और यह बी अब मालेजिए यह point है c जिसके coordinates है x, y तो आप लोगों को पता है section formula यह होगा m यह होगा n यह m या फिर n कहीं कहीं पर जहां से सुनना इसको m1 लिखा होगा और इसको m2 लिखा होगा tension मतले ना बिल्कुल भी या तो m या n लीजिए या m1 और m2 लीजिए मैं m और n लेके देखिए आपको section formula लिखा देता हूँ x equal to क्यों होता है mx2 लिखाना नहीं है एक काम करता हूँ मैंने आपको writing set पर देता हूँ section formula क्या होता है ठीक है तो देखिए यहां पर मैं अगर लगाऊं अगर मुझे x निकालने होते हैं तो ध्यान से सुनना इस तरह से पता लग जाएगा m क्या है 3 x1, y1 यह होता है x2, y2 ठीक हो गया so x is equal to m mx2 mx2 कहां पर है mx2 plus n n कितना है 2 n y1 plus upon m plus n और m plus n कितना होता है 3 plus 2 ठीक है इसको आप solve करके देखिए 9 तो 27, 27, 3 तो जा 6 किता है 3 तो जा 6, minus का 6 किजिए इसमें से mx2 plus nx1 mx2 plus nx1 mx2 plus nx1 यहां पर आपका 4 आएगा ठीक है nx1 तो यहां पर आपको कितना करें 27, 27 plus 8 upon 27 plus 8 upon 5 तो देखिए इसको solve करेंगे 35 upon 5 आ गया और यहां से देखिए 7 आ गया तो मुझे बताएए friends क्या आपको check करने की जरूत है जरूत है second option क्या आपको sorry क्या आपको y निकालने जरूत है क्यूं आप options जरूत देखिए जरूत में ध्यान देजिए पहले option में 7 दे रखा है मतलब 7,3 3 को मत्तबी नहीं है तो पहले option आपको दे रखा कि इसका एक कोडिनेट क्या है जो कि अगर आपके पास different option आगे इस तरह किसा आगे आपके पास if you have two options like this ठीक हो गया अगर आपके पास दो option इस तरह किसा आगे ठीक तो आप लोग क्या किजिए पता है आप लोग को दो option में 7 और 7 तो है तो भाई अगर ये दोनों ही answer सही होंगे इन दोनों से कोई एक answer सही होंगे तो यार मैं क्यों एक्स के लिए चेक करूं क्योंकि एक्स तो 7 है यहां भी 7 है यहां different है तो अगर मैं चेक करने लग जाओ सीधे डारेक्ट वाई को देखना मेरी वाइट में च्याक है रहा हूं अगर मैं सीधे वाई के लिए चाहापर करूं तो मुझे वाई तो please don't check this one ठीक है एक्स के लिए प्लीज चेक मत किजिए क्योंकि एक्स के लिए सारे यह option आपके पास सही है ठीक हो गया एक्स मतलब वो पहले सही कह रहा है कि एक्स तो 7 है भाई है क्योंकि option में जब सारे 7 दे रखें तो चेक किजिए यह different है 1,2,3,4 तो उस time पर आपको y एक लिए चेक करना है यह method था होता है आप लोगों का mcq को solve करने का तो देखिए अगर वाई के लिए पर यहाँ पर क्या होगा एम एम हो ठीक है देखिए mx2 था अब m y2,m कितना है यहाँ फार 3,y2 कितना है एक्स में 11,x2 गार 2,7 प्लस n y1 ठीक है n कितना है 2 और y1 कितन माइनस का 3 upon यह आगे 3 प्लस 2,5 तो देखिए आप 321 और माइनस 6 कितना यह आपका के देखिए 50 देखिए अब देखिए आने क्या यह यह नहीं है आपके options ठीक है अभी यह आपके options नहीं है यह मैं example के तोर पर लिए आप लोगों के लिए options आपको right and side पर दिख रहे हैं मै इस की साहर option से होंगे और एक के अगर sorry हाँ जब X से होंगे तो सिर्फ Y के लिए चेक करना देखिए most probably क्या होता है जहां से सुनना वेरी बात most probably इस तरीके से भी होता है आप लोगों का कि कोई दो option अगर से हो तो उन दोनों में से ही कोई एक option होता है ठीक है और उसमें भी 3 जो उस और साइड राइट है उसके अकॉर्डिंग इसका आंसर आएगा ठीक है 7,3 ठीक है यह देखिए महां पर देखिए यह बागी साब एक्जामपल ले रहे हैं यह हमारा उस option में भी ठीक है यह हमारा एक्जामपल में भी आया sorry यह मैंने यहां पर भी ले लिया वो त प्रशन आ रहे हैं यहां पर ठीक है तो चली देखिए एक बाड़ा उसको तो देखिए फ्रेंड्स इतना ही था आज़ी क्लास में I hope सब पूरी क्लास आपको समझ में आगे होगी यह M Y M X2 Plus N Y X1 अपॉन M Y2 प्लस N Y1 अपॉन M प्लस N ठीक हो गया तो चलीए So students आज के लिए आज हमें सिर्फ 5 questions इसके कर रहे हैं तो हमारे 15 questions हो चुके हैं तो next class में आपको आप लोगों के लिए बचे हुए 5 questions में लेकर आऊंगा तो प्लीज आज जो मैंने एक M.C.U. का आपको तरीका पता रखा इसको आप लोग प्लीज एक बात देख लिजेगा यह आपके लिए बहुत ज़्यादा helpful रहेगा तो देखे फ्रेंड्स जो इस चैनल पर नए जोड़े हैं इस class को प्ली शेयर कर दीजिए और subscribe कर दीजिए bell notification को प्रेस कर लिजिए अब हम इसके बाद दो chapters complete होते ही हम करेंगे CBS चीकर को sample पर या फिर हम assertion reason की तरफ बढ़ेंगे so case study के कुछ questions और है एक दो दिन में आप लोगों के लिए वो भी आ जाएंगे तो please that's all for today so thanks for watching keep sharing keep supporting me take care goodbye have a nice day stay home stay safe and thank you